सो वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का डेली न्यूज़ अफेयर्स के सीरीज में। बेसिक नॉलेज के साथ साथ फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसकी पीडीएफ आप Telegram से डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज की अपडेट क्या कहती है। दोस्तों, आज के डिफेंस टॉपिक में हम बात करने वाले हैं भारत की आर्म फोर्सेस के द्वारा एक्वायर किए जाने वाले 97 Made-in-India drone के बारे में। हाल ही में एक न्यूज इससे रिलेटेड निकलकर सामने आई है, जिसमें यह बताया गया है कि Indian arm forces surveillance purpose के लिए 97 Made-in-India drone खरीदने वाली है। ये 97 Made-in-India drone medium category के लॉन्ग एंड्योरेंस ड्रोन होंगे और इन ड्रोन्स का इस्तेमाल पाकिस्तान और चाइना के साथ लगी बॉर्डर्स पर पेट्रोलिंग मिशंस के लिए किया जाएगा। सोर्सेस के द्वारा ये बताया गया है कि भारतीय रक्षा बलों के द्वारा संयुक्त रूप से एक साइंटिफिक स्टडी की गई थी और उसके बाद फोर्सेस द्वारा यह निर्णय लिया गया कि मीडियम एल्टीट्यूड के लॉन्ग एंड्योरेंस रिक्वायरमेंट्स की आवश्यकताओं के लिए लगभग 97 ऐसे ही ड्रोन की आवश्यकता होगी। और इन 97 Made-in-India drones खरीदने का जो प्रोजेक्ट है, इनकी जो कुल कीमत होने वाली है वो है करीबन 10,000 करोड़ इंडियन रुपीस। इसके अलावा इस परियोजना की लीड सर्विस इंडियन एयरफोर्स रहेगी, क्योंकि देखा जाए तो इंडियन एयरफोर्स को ही सबसे अधिक इन अनमेंड एरियल व्हीकल्स की आवश्यकता है और इस प्रोजेक्ट के तहत इंडियन एयरफोर्स को ही सबसे अधिक ये Made-in-India drone दिए जाएंगे। साथ ही फ्रेंड्स, ये 97 Made-in-India drone की जो न्यूज़ है ये भारत के द्वारा संयुक्त राज्य अमेरिका से 31 MQ-9 C और Sky Guardian high altitude long endurance arm drone की डील के बाद सामने आई है, जिसका नंबर 31 ही रहेगा। और इनमें से 8 ड्रोन इंडियन एयरफोर्स, 8 इंडियन आर्मी और इनमें से करीबन 15 का उपयोग इंडियन नेवी के द्वारा किया जाएगा। हालांकि ये अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया है कि कौन सा ड्रोन इनके द्वारा खरीदा जाएगा, क्योंकि कई सारी रिपोर्टों से ये दावा किया गया है कि जो भी ड्रोन इंडियन आर्म फोर्सेस के द्वारा लिया जाएगा उनका एंड्योरेंस 30 से अधिक का होना चाहिए। इसके अलावा ये ड्रोन पिछले कुछ वर्षों में भारतीय सेना के द्वारा अपने अपने बेड़े में शामिल किए गए हैं। साथियों, इन ड्रोन को हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स के साथ साझेदारी में मेक इन इंडिया मार्ग के माध्यम से अपग्रेड किया जा रहा है, जहां उन्हें करीबन 60% से भी अधिक इंडियन कंटेंट का उपयोग करके देश के भीतर ही अपनी कैपेबिलिटीज़ को अपग्रेड करना होगा। इन 97 Made-in-India drones के लिए भारत के पास स्वदेशी ऑप्शंस में डीआरडीओ के द्वारा डिज़ाइन किया गया तापस BH-201 ड्रोन है, जो कि कथित तौर पर केवल 18 घंटे तक उड़ान भरने में सक्षम है। और हम सभी को पता है कि ये ड्रोन अपने डेवलपमेंट ट्रायल्स पूरा कर चुका है और अभी इस समय इस ड्रोन के यूज़र ट्रायल्स चल रहे हैं। साथ ही इंडियन नेवी के द्वारा इस ड्रोन के ट्रायल्स किए जा रहे हैं। देखिए, हाल ही में इसने 27 जून 2023 को कर्नाटक के ATR चित्रदुर्ग में पहली बार त्रिसेवा टीम के सामने अपनी क्षमताओं का प्रदर्शन किया था और डीआरडीओ तथा इंडियन नेवी के द्वारा इस ड्रोन की प्रशंसा भी की गई थी। और अब ऐसा माना जा रहा है कि तापस अनमेंड एरियल व्हीकल उपयोगकर्ता मूल्यांकन परीक्षणों के लिए पूरी तरह से तैयार है और यह काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि इंडियन आर्म फोर्सेस के द्वारा तापस अनमेंड एरियल व्हीकल को लिया जाएगा। अब इसके बारे में अगर आपके कोई विचार हो तो आप comment बॉक्स में बता सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर लीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Wish all the very best, thank you so much.